हाथवस से ये इस वक्त की बड़ी और एहम जौनकारी सामने आ वही है जोहां पर ये बड़ा हाथशा हो गया बतादे कि मैक्स वाहन में रोट में इस पर से टक्कर माती है हाथशे में एक दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए है ये बड़ी खबर सामने आ वही है अलिगर वायपा घटना बताई जा वही है जोहां आपको बतादे कि ये भीशन हाथशा हुआ है इस हाथशे पर सीम योगी ने भी संग्यान लिया है ये बड़ा अपडेट इस वक्त का सामने आ रहा है सीम योगी ने आर्थिक मदद की घोशना की है बतादे कि 16 लोगों की इस हाथशे में दर्दनाक मॉलों को 2-2 लाग की आर्थिक मदद भी दी जाएगी और घालों को 50-50 हजार की मदद का एलान भी किया गया है ये बड़ी खबर इस वक्त की सामने आ रही है जोहां आत्रस में ये बड़ा हाथशा हो गया है बतादे कि मैक सुआहन में रोड़ीस बस ने टकर मादी है और इस सड़क हाथशे में 16 लोगों की दर्दनाक मौत हो गई है बृत्कों की संख्या लगताल बढ़ने की आश्रम का वीज़त आई जा रही है हाथशे में एक दर्जन से अधिक लोग घाल बताई जा रही है ये बड़ी खबर सामने आ रही है जोहां ये वीशन सड़क हाथशा हो गया है और इस साथ से में 16 लोगों की मौत की खबर है और तरी लोग घाल भी बताई जा रहे है ये बड़ा अपडेट इस वक का आपको बता रहे है अलिगड बाइपास के मितई गाउ की घटना बताई जा रही है और खोज से म योगी आधितिनात की जान लिया है ये बड़ी खबर सामने आ रही है जो हात्वस में ये बड़ा योगी ने आर्थिक मदद दी भी साथी आपको बता दे कि मृत्कों की परिजनों को